जूलाइ के दौरान दुनिया भर में गोल्ड के Exchange Traded Fund यानि ETF ने अपने गोल्ड होल्डिंग घटाई है दुनिया भर में गोल्ड ETF की होल्डिंग जुलाइ के दौरान 81 टन घटकर 37,8 Tuesday night टन घटकर 37,8 टन रह गई है भारत के गोल्ड ETF में होल्डिंग घटकर 38.12 तन रह गई है जुलाई में करीब 0.09 तन सोना बेचा है ETF से डॉलर की मजबूती की वैसे जुलाई के दौरान दुनिया भर में गोल्ड ETF ने सोने की बिखवाली किये सर महगाई है मंदी है सब कुछ ऐसा है जो सोने की चमक को बढ होतरी दिखती है हमें गोल्ड से निवेश की निकासी दिखती है एक तो यह सामाने ट्रेंड है जो उनको बाजार में दिखता है भारत में भी गोल्ड ETF में कीमतें ऊपर होने के बाद भी जो इन्फलो था वो करीब 490 करोड रुपए के आस पास था जो कि इसमें बहुत इन्फलो में नहीं दिखाई दी भारत के अंदर डालर की मजबूती सबसे बड़ा फैक्टर है क्योंकि अमेरिका में ब्याजदरें बढ़ती रहेंगी महगाई जाधा है इसलिए जब तक डालर मजबूत होता रहेगा सोने को लेकर या सोने की डिमांड को लेकर या सोने के डिजिटल प्रोडेक्ट्स में उतन में उतना निवेश नहीं होगा वो हमें गोल्ड इटीफ के तोर पर दिखाई दे रहा है दूसरी चीज़े कि मंदी के दौर में सामान रूप से मंदी के दौर में सोना चमकता है लेकिन हमें एक दूसरा ट्रेंड भारत के संदर में दि समभावना है समाना जा रहा है कि तीसरे quarter में तीसरी तिमाही में भारत में gold jewelry की demand में कमी आएगी आठ पर्सेंट की गिरावट की समभावना जारी की है इकराने अपनी एक report में कि भारत में gold jewelry की demand में 8% की कमी आएगी तो overall महंगाई और मंदी होने के बाद भी सोने के लिए बाजार में एक अच्छा उटलुक नहीं बन पा रहा है इस बीच शेर बाजारों में निवेश वापस शुरू हो गया यानि जो पैसा थोड़ा बहुत शेर बाजार से निकल कर गोल्ड डिटीएफ वगरा में जाता था वो धिमें धिमें शेर बाजारों में वापस लोटने लगा है तो गोल्ड के दो बाजार हैं एक बाजार निवेश कमों का बाजार है और एक बाजार सोने को खरीद कर अपने घर रखने वालों का बाजार है दोनों बाजारों में हमें फिलहाल मंदी दिखाई दे रही है कीमतें बढ़ने की संभावना नहीं दिखाई दे रही है ये ताजा परे दुश्य है